दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं बिल्कुल ठीक उम्मीद करती हूँ आप भी मजे में होंगे। दोस्तों, आज हम बनाएँगे कंडेंस मिल्क। हमने एगलेस केक बनाने हो या दोस्तों बनानी हो झटपट मिठाइयाँ, तो हमें कंडेंस मिल्क की जरूरत पड़ती है। जब कंडेंस मिल्क बाजार से लाते हैं तो बहुत महँगा पड़ता है, या फिर घर पर हम दूध को बहुत देर तक पकाते हैं, सोडा और बहुत सी चीज़ें ऐड करके बनाते हैं तो बहुत टाइम लगता है। लेकिन वही कंडेंस मिल्क उसी स्वाद के साथ अगर हम झटपट बना लें तो कैसा हो। तो आज हम कंडेंस मिल्क बनाएँगे इंस्टेंटली मिल्क पाउडर के साथ। दोस्तों, खाने में बिल्कुल वैसा ही होगा जैसे आप बाजार से कैन खरीदती हैं, लेकिन बनाना बिल्कुल मिनटों से भी कम समय लगेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
तो चलिए बनाना शुरू करते हैं कंडेंस मिल्क। दोस्तों, इसके लिए हम इंस्टेंटली बना रहे हैं तो मैं मिल्क पाउडर इस्तेमाल कर रही हूँ। हम एक कप मिल्क पाउडर अगर इस्तेमाल करेंगे तो हमें उसकी आधी क्वांटिटी में पिसी हुई चीनी यानी पाउडर्ड शुगर और आधी क्वांटिटी में पानी चाहिए होगा, गर्म पानी। दोस्तों, ये बनेगा फटाफट, लेकिन इसका टेस्ट बिल्कुल मार्केट वाले कंडेंस मिल्क की तरह ही होगा, या फिर आप दूध को पकाकर सोडा डालकर पकाती हैं वैसे बनेगा। साथ में हमें क्लैरिफाइड बटर यानी कि देसी घी चाहिए होगा दो टेबल स्पून, और ये कॉर्नफ्लावर यानी कि कॉर्न स्टार्च भी इसे कहते हैं, तो ये भी ऐड करेंगे हम थोड़ी थिकनिंग के लिए। तो इसे बनाना शुरू करते हैं दोस्तों। सबसे पहले हम पानी को गर्म करेंगे। तो आप पानी को गर्म करने के लिए रख दें और जैसे ही बॉयल आने लगे आप गैस को बंद कर दें। ये चीज़ें हम दोस्तों ब्लेंडर जार में, जो मिक्सी का ब्लेंडर जार है उसमें मिक्स करेंगे। मिक्सी सबके घर में होती है तो आप फटाफट से बना सकती हैं, नहीं तो आप हाथ से भी बीट करके बना सकती हैं। तो मैंने पहले एक कप मिल्क पाउडर, फिर आधा कप पिसी हुई शक्कर और उसके बाद मैं दो टेबलस्पून देसी घी मिक्स कर रही हूँ। अब इसे ऐड करें और इसमें हम ऐड करेंगे एक टीस्पून कॉर्नफ्लावर पाउडर। दोस्तों, ये थिकनिंग का काम करता है, टेक्सचर बहुत स्मूथ और अच्छा आता है अगर आप कॉर्नफ्लावर पाउडर ऐड करती हैं। अगर घर पर कॉर्नफ्लावर पाउडर नहीं है तो आप अवॉइड भी कर सकती हैं, आप बिना उसके बना सकती हैं। तो देखिए, अब मैं गर्म पानी ऐड कर रही हूँ। दोस्तों, हम गर्म पानी इसलिए ऐड करते हैं ताकि सभी चीज़ें बहुत अच्छे से स्मूथली मिक्स हो जाएँ। अगर हम ठंडा पानी डालेंगे तो ये थोड़ा दानेदार सा मिक्सचर बनेगा और थिक भी नहीं हो पाएगा। तो आप पानी को गर्म करके इस्तेमाल करें। तो देखिए, मैंने जार का ढक्कन लगा दिया और मैं मिक्सी में चला भी दिया है। तो मैं इसे दो से तीन मिनट लगातार बीट करूँगी, इतना काफ़ी रहेगा। दो से तीन लगातार मिनट आप अगर बीट करेंगी तो बड़ा अच्छा से टेक्सचर बनेगा। तो आप देख सकते हैं, तो मैंने सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया, बड़ा स्मूथ सा टेक्सचर बना गया है, बहुत अच्छा सा मिक्सचर बन के तैयार है। तो इसे आप एक बर्तन में निकालेंगे। इससे पहले आप देखें तो ये थोड़ा सा हमें पतला लग रहा है। तो हम इसे दोस्तों अभी गर्म है क्योंकि हमने इसमें पानी गर्म ऐड किया था, तो ये थोड़ा सा अभी इस तरह का है। अभी हम इसे फ्रिज में रखेंगे। तो चलिए पहले इसे ग्लास बॉल में ट्रांसफ़र करते हैं। तो देखिए, अभी थोड़ा सा ये नरम है, तो इसे चलिए रखते हैं पाँच से छः घंटे के लिए फ्रिज में। तो देखिए, पाँच से छः घंटे से मैंने कंडेंस मिल्क को फ्रिज में रखा हुआ था और ये काफ़ी अच्छे से थिक हो गया है। आप देख सकते हैं, जैसे आप मार्केट से लाती हैं स्मूथ क्रीमी कंडेंस मिल्क वैसे बनकर तैयार है। अब आपको कोई भी मिठाई बनानी हो, कोई भी लड्डू बनाने हो तो दोस्तों हमें कंडेंस मिल्क बाजार से लाने की ज़रूरत नहीं है, आप ये कंडेंस मिल्क बना सकती हैं। अगर आप और थिक बनाना चाहती हैं तो आप पानी मैंने आधा कप ऐड किया है, आप और कम ऐड करें, आप दो टेबल स्पून पानी कम ऐड करें, लेकिन इतनी थिकनेस अच्छी रहती है, आराम रहता है इस्तेमाल करने में।
तो देखिए क्रीमी सा, बिल्कुल स्मूथ सा कंडेंस मिल्क बनकर रेडी है। अब आप कोई भी मिठाई बना सकती हैं फटाफट से। अगर आपको कोई भी लड्डू बनाने हैं, झटपट लड्डू बना सकती हैं। नहीं तो मुझे तो दोस्तों कंडेंस मिल्क रूखा खाना बहुत अच्छा लगता है। मैं तो बच्चों को इस तरीके से कभी-कभी बिस्किट पर लगा कर देती हूँ तो वो बहुत अच्छे शौक से खाते हैं। साथ में एक दो बार मैं भी खा लेती हूँ। दोस्तों इस उम्मीद के साथ कि आपको कंडेंस मिल्क बनाना आसान लगा और आप ज़रूर ट्राई करेंगी। मैं चलती हूँ, अपना ख्याल रखें दोस्तों, सेहतमंद रहें और मेरा चैनल Cook with Monika ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।